हेलो एवरिवन मैं आकांशा आज हम बात करते हैं कोरोबोई गेम के बारे में मड़ीपूर की राजधानी इमफाल के कक्षा नौवी के छात्र बलदीप ने कोरोबोई नाम से एक मोबाइल गेम बनाया है इसमें खास बात यह है कि नौवी कक्षा के छात्र बलदीप ने यह मोबाइल गेम लौगडाउन के दोरान ही बनाया है कोवेट दिसा निर्देश पर आधारित यह गेम सिर्फ एंड्रोइड यूजर्स के लिए है और गूगल प्ले स्टोर से अब तक 20,000 से जादा लोगों ने डाउन्डूड किया है इस गेम में एक लड़का कोरोवोई जो की कहीं फस जाता है उसे उसके लक्ष तक पहुशना होता है लड़का मड़ी पूरी परंपरी कपड़ा और मास पहन कर अपने लक्ष की तरफ दौरता है इस बीच गेम में पल और सैनिटाइजर मिलते हैं जिससे युमेनिटी के पॉइंट्स मिलते हैं लेकिन फूलिस के पकड़े जाने पर 5000 पॉइंट्स काट लिए जाते हैं तेरह साल के बलदीप का ये इनोवेशन सराहनी है गेम में यह भी दिखाया गया है कि कॉविट काल में युमेनिटी बढ़ाने के लिए फल खाना और संक्रमन के लिए सैनिटाइजर का इस्तमाल करना जरूरी है यह मोबाइल गेम मड़ी पूरी पहनावे पर भी रोशनी डालता है जिसमें एब बनाने वाले लड़के का अपने संस्कृतिक के प्रती प्रेम छलगता है बता दे कि मोबाइल गेम कौरो बई बलदीप का पहला करनामा नहीं है इससे पहले भी उन्होंने वाइस रेकोगनाईज यानी आवाज से कंट्रोल होने वाला एक रोबोट बनाया था जिसको मड़ी पूरी और अंग्रेजी कमांड की मदद से कंट्रोल किया जा सकता है नवी कक्षा के बलदीप काई प्रोग्रामिंग भासाओं में माहीर है बलदीप का कहना है कि मैं एक एथिकल हैकर और आर्टिफिशल इंटेलिजन्स और अन्य तक्निकी के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा जानना चाहता हूँ मेरे चाचा ने मुझे कोविट पर एक गेम बनाने का सुझाओ दिया था और यह गेम शुक्रवार को लांच किया गया है बता दे कि मोबाइल गेम कोरो बोई पर 1260 से ज़्यादा लोगों ने अपना रिव्यू दिया है और गेम में प्लेयर स्टोर पर रेटिंग 4.5 है